हरे कृष्णा दोस्तों, आप सभी का मेरे चैनल में स्वागत है। भगवान कृष्ण ने इस धराधाम में बहुत सी लीलाएँ किए हैं और इसीलिए उनका एक और नाम लीलाधर भी है। उनकी लीलाओं में जो मुझे सबसे प्यारी लीला लगती है, वो है उनका बाल्यपन का लीला। बाल्यपन में भी बहुत सी लीलाएँ रचाए हैं उन्होंने। उन्हीं एक लीला के कारण उनका एक और नाम दामोदर पड़ा और कार्तिक महीने का नाम damodar maas पड़ा। चलिए हम सब उनकी इस लीला कथा का श्रवण करते हैं और इस कथा का आरंभ करते हैं। दामोदर लीला जो कि ओखल बंधन लीला के नाम से भी प्रसिद्ध है, ये भगवान की अत्यंत सुंदर लीला में से एक है। यह लीला kartik maas में हुई थी, इसीलिए kartik maas को damodar maas भी कहा जाता है। इस मास में नित्य दामोदर अष्टकम एवं गोपी गीत का पाठ करने से भी भगवान कृष्ण की विशेष कृपा प्राप्त होती है। एक दिन माता यशोदा जी ने घर की सभी दासियों को दूसरे कामों में लगा दिया और स्वयं अपने लाला को माखन खिलाने के लिए दही मथने लगी। माता कृष्ण की लीलाओं का स्मरण करती और गाती भी थी। नंद बाबा के पास हजारों सेवक और सेविकाएँ थी, लेकिन लाला का सारा काम यशोदा मैया अपने हाथों से ही करती थी। यशोदा मैया ने बालों में कुछ फूल लगाए हुए थे। वह फूल दही मंथन के समय बालों से निकलकर चरणों में गिरने लग गए। फूलों ने सोचा, यशोदा मैया श्री कृष्ण की इतनी प्रेमी भक्त है, इनके सिर पर रहने का अधिकार हमको नहीं है। इनके चरणों में रहकर ही हमको अपना जीवन सफल करना होगा। कन्हैया अपनी मैया के पास आए और दही की मथानी पकड़ ली। उन्हें दही मथने से रोक दिया और स्वयं माता की गोद में कूदकर चढ़ गए। वात्सल्य स्नेह की अधिकता के कारण मैया लाला को दूध पिलाने लगी। पद्मगंधा गाय का दूध आग पर रखा हुआ था, वह उबलने लग गया। दूध उफनता देखकर मैया ने लाला को अतृप्त ही छोड़कर जल्दी से दूध उतारने के लिए चली गई। इससे कन्हैया को क्रोध आ गया। कन्हैया ने एक पत्थर उठाया और पास रखी हुई मटकी पर दे मारा। मटकी फूट गई और दूध दही फैल गया। अब कन्हैया ने बनावटी आँसू आँखों में भर लिए। दूसरे कमरे में जाकर बासी माखन खाने लगे और बंदरों को भी खिलाने लगे। जब मैया आई, उन्होंने देखा मटकी टूटी पड़ी है, माखन फैला हुआ है। मैया समझ गई कि ये सब मेरे लाला की ही करतूत है। मैया छड़ी लेकर वहां पहुंची जहां कन्हैया उखल पर बैठकर बंदरों को माखन खिला रहे थे।
कन्हैया ने देखा मैया छड़ी लेकर आ रही है तो वो भवन के पीछे के दरवाजे से भागे। आज बड़ी ही विलक्षण लीला हो रही है। भगवान आगे आगे और भक्त पीछे पीछे भाग रहा है। बड़े बड़े योगी तपस्या के द्वारा अपने मन को अत्यंत सूक्ष्म व शुद्ध बनाकर भी जिनमें प्रवेश नहीं करा पाते, उन्हीं भगवान को पकड़ने के लिए माता यशोदा जी पीछे पीछे दौड़ रही हैं, किंतु श्री कृष्ण हाथ नहीं आते। जब कन्हैया ने देखा मैया थक गई, तब वह खड़े हो गए और मैया ने पकड़ लिया। कन्हैया का हाथ पकड़कर वे उन्हें डराने धमकाने लगी। कन्हैया रोने और आँसू बहाने लग गए। यशोदा मैया ने देखा कि लाला बहुत डर गया है तो मैया ने छड़ी फेंक दी। इसके बाद सोचा कि इसको एक बार रस्सी से बाँध देना चाहिए। मैया ने रस्सी मंगाई और कन्हैया को बांधने लग गई। कन्हैया ने फिर से लीला प्रारंभ कर दी। रस्सी दो अंगुल छोटी पड़ गई। मैया ने दूसरी रस्सी जोड़ी, वह भी दो अंगुल छोटी पड़ गई। इस प्रकार सारे गोकुल की रस्सी जोड़ दी, फिर भी कन्हैया को न बाँध सकी और रस्सी हर बार दो अंगुल छोटी पड़ जाती। भगवान श्री कृष्ण ने देखा, मैया बहुत थक गई है, तब कृपा करके वे स्वयं ही माँ के बंधन में बंध गए। वैसे तो श्री कृष्ण परम स्वतंत्र है, ब्रह्मा, इंद्र आदि के साथ ये संपूर्ण जगत इनके वश में है। फिर भी इस तरह बंध कर उन्होंने संसार को यह बात बताई कि मैं प्रेमी भक्तों के वश में हूँ। संस्कृत में डोरी को दाम कहते हैं और उदर कहते हैं पेट को। यशोदा मैया ने भगवान श्री कृष्ण के पेट को रस्सी से बांधा, इसीलिए भगवान का नाम दामोदर पड़ा। और ये लीला कार्तिक महीने में हुई है, इसीलिए इस महीने का और एक नाम damodar maas भी पड़ा। इसी कथा के साथ यमला अर्जुन का उद्धार भी हुआ है, चलिए उसे भी जानते हैं। मैया कन्हैया को ओखल से बांधकर अपने काम में लग गई। कन्हैया ने देखा मैया अपना काम कर रही है तो मैं भी अपना काम कर लूँ। यमला अर्जुन का उद्धार आनंद भवन के बाहर यमला अर्जुन के दो वृक्ष खड़े हुए थे। एक का नाम नलकुबर और दूसरे का नाम मणिग्रीव, जो नारद जी के साप से वृक्ष हो गए थे। वे दोनों बहुत ही दुष्ट प्रवृत्ति के थे। उनका उद्धार करना था। कन्हैया ओखल को खींचते हुए नंद भवन के बाहर आ गए। वहाँ उन्होंने ओखल को दोनों वृक्षों के बीच में फंसाया और जोर से खींचा। भयानक आवाज़ हुई और दोनों वृक्ष गिर पड़े और उनमें से दिव्य पुरुष प्रकट हो गए। उन्होंने प्रभु से वरदान मांगा कि हे प्रभु, आज के बाद हमारी वाणी से अगर कुछ भी निकले तो आपका नाम निकले या आपकी कथा निकले। कानों से हम कुछ सुने तो आपका गुणगान, आपका कीर्तन सुने, आपकी कथा या दूसरा वरदान है।
हाथों से अगर कोई काम करे तो आपकी सेवा करे, मंदिर की सेवा करे, संत की सेवा करे, ठाकुर की सेवा करे। यह है हाथों का उपयोग। मन हमेशा आपका चिंतन करे, यह वरदान मांगा। हमारा मस्तक सारे लोगों को प्रणाम करने के लिए झुकता रहे, क्योंकि सारे लोगों में आप विराजमान हैं। हमारी दृष्टि सदा आपके दर्शन करे या भगवत भक्त के दर्शन करे, ऐसा हमें वरदान दीजिए। भगवान ने उनको वरदान दिया और वो भगवान के धाम को चले गए। श्री कृष्ण भगवान जानते थे कि कलयुग में उनकी लीलाएँ अत्यंत मनोहरी होंगी, जो मन को खींचेंगी, इसीलिए उन्होंने ये लीला की। दो अंगुल रस्सी छोटी पड़ने का अभिप्राय है कि भगवान दिखाना चाहते हैं, जब किसी मनुष्य के मन में इच्छा और अहंकार होते हैं और वह मुझे पाने की अभिलाषा करता है, तब मैं उससे नहीं बंधता। जब उसके मन से इच्छा और अहंकार निकल जाते हैं, तब मैं उस पर कृपा करता हूँ और उसके बंधन में बंध जाता हूँ। ये थी भगवान कृष्ण की बहुत ही सुंदर लीला, जो kartik maas में सबको श्रवण करनी चाहिए। और अगर लीलाधर की ये लीला आपको अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करने न भूलिएगा। तब तक के लिए हरे कृष्णा दोस्तों।